नमस्कार आदाब, मैं हूं फिरोज़ अली और आप देख रहे हैं मेरे साथ हुकूमत एक्सप्रेस। निकाय चुनाव का शंख बज चुका है और पार्टियों ने भी अपने अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि बसपा से आजमा तश्कील, कांग्रेस से शाहजहां एडवोकेट, आम आदमी पार्टी से फ़िज़ा शहजाद और समाजवादी पार्टी से रुखसाना इकबाल को संभल से टिकट हुआ है और मजलिस से आसिया मुशीर को। तो आज हम बात करेंगे कांग्रेस की प्रत्याशी शाहजहां एडवोकेट से और उनसे जानेंगे कि क्या चुनावी मुद्दे हैं, क्या रणनीति है उनकी चुनाव को लेकर के और जनता के लिए क्या उनके दिमाग में चल रहा है। सबसे पहले मैडम आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल हुकूमत एक्सप्रेस।
शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
मैडम, कांग्रेस ने आप पर उम्मीद जताई है,
लोगों के लिए आई हूँ, अपने लोगों में से आई हूँ, वो समस्याएं लेकर आई हूँ जिन्हें मैंने भी भुगता। ये नहीं है कि मैं कोई ऊपर से ऐसे उठे हुए नहीं हूँ औरों की तरह से कि हाँ उनका अलग चलता है और आम जनता का अलग चलता है। मैं आम जनता के बीच से हूँ और जनता के मुद्दे उठा सकती हूँ क्योंकि वो मेरे ही मुद्दे हैं।
क्या कांग्रेस का मैनिफेस्टो रहेगा नगर निकाय चुनाव में?
मैनिफेस्टो देंगे आपको, जारी करेंगे।
जनता की समस्याएं काफ़ी हैं नगर निकाय नगर पालिका संभल में, जल निकासी की समस्या है, सड़कों की समस्या है, तो किस तरह से दूर करेंगे इनको सब?
सारी ही समस्याएं हैं और ये समस्याएं ही हैं जो मुझे यहाँ तक ले आई हैं। असल में बहुत सालों से मैं ये कोशिश कर रही थी कि कोई इनमें से उठे जो हमारे लीडरान लड़ते रहे हैं, हम बहुत खुशी से मोहब्बत से उनको वोट देते रहे हैं। आप देख रहे हैं कि इस हाल में पहुंचा दिया संभल को। मतलब अब तो सिर्फ इतना बचा है कि सड़कें और टूट जाएं तो गांव से बदतर हालत होनी है और कुछ नहीं है। तो सीवेज सिस्टम से लेकर, सड़कों से लेकर, एजुकेशन से लेकर, हेल्थ से लेकर, कोई पॉइंट ही नहीं है जो पूरी तरीके से वॉच हुआ है, कुछ भी नहीं देखा है, सब ऐसे ही पड़ा हुआ है। इंशाल्लाह शुरू से शुरुआत करेंगे और जल्दी निपटा देंगे।
यूपी में यूपी में ही यूपी में ही नहीं, संभल में भी कांग्रेस को बहुत कमज़ोर माना जाता है, तो आप पर कांग्रेस से आप चुनाव लड़ रही हैं जबकि आपके सामने धुरंधर हैं,
देखिए, आप, आप तो ये सोचिए कि संभल वो जगह है कि जहाँ से निर्दलीय भी जीते हैं, क्योंकि यहाँ हमारे लोकल मुद्दे हैं पहली बात तो। और कांग्रेस अपने आप में एक मजबूत पार्टी है। वक्त अलग चीज़ है, वक्त अलग चीज़ है, वो तो कोई भी नहीं टिका। सिर्फ कांग्रेस को ही ब्लेम बार बार किया जाए ऐसा नहीं है। वो कुछ इस तरीके की मजहबी हालात पैदा कर दिए कि जिससे एक तरफ का, अब मेजॉरिटी में कोई है सपोज, उसको एक तरफ कर दीजिए आप, फिर पॉलिटिक्स खेलिए, वो इकट्ठा एक तरफ हो जाएंगे, ख़त्म कहानी। पार्टी कहाँ बचती है फिर? bjp की दो सीट्स थी तो वो पार्टी थोड़ी है, जब तक वो आरएसएस से नहीं जुड़ी हैं या आरएसएस को बिल्कुल फ्रंट पर नहीं लेकर आए हैं तब तक bjp भी कुछ नहीं थी।
माइनॉरिटी भी बहुत जुड़ी हुई है आप जिसकी बात कर रही हैं।
नहीं, कोई माइनॉरिटी नहीं जुड़ी है, ये यही तो प्रोपेगेंडा है, यही तो फैलाना है।
माइनॉरिटी तो जुड़ नहीं सकती किसी भी सूरत।
वो कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास, तो उसी में सभी आ गए, सभी वर्ग आ गए, समुदाय आ गए, जाति आ गई, धर्म आ गए।
जी बिल्कुल। हाँ, अगर मैं कह दूं कि सबका साथ सबका विकास तो हो गया, आपको कहीं दिख रहा है? क्या हालात हैं देश में बताइए। तो कह देने से थोड़ी सबका साथ सबका विकास होता है। उनको उससे उस वो मुद्दा है उनका, जुमलेबाजी है उनकी, वो चलती है उनके लिए।
किससे टक्कर मानती है सम्भल में आप?
किसी से टक्कर नहीं मानती मैं, किसी से मुकाबले पे नहीं हूँ मैं, सिर्फ सम्भल के बेनिफिट के लिए आई हूँ। मेरे मुकाबले ये सारी सारी समस्याएं सम्भल की हैं, मैं उनको दूर करने के लिए आई हूँ। कोई मेरे मुकाबले पे नहीं है और ना मैं किसी और के मुकाबले पे हूँ। हाँ, ये ज़रूर कहूँगी कि इतने सारे लोग इतने सैकड़ों सालों से ये सब करे जा रहे हैं, दसों बीसों सालों से, तो एक ही पार्टी आप देख रहे हैं किस तरीके से कर रहे हैं। एक पार्टी का भी एक धड़ा जो हमारे विधायक जी कहलाते हैं, उनका देखिए एक के बाद एक, एक के बाद जिले,
उन, उनके उन, पा, उनकी पार्टी ने उनकी उनके घर में ही भरोसा जताया है।
बिल्कुल, अरे वो भरोसा, भरोसा का भरोसा हम देते हैं ना, ये पार्टी को भरोसा कौन देता है?
कैसा मानती हैं रुखसाना इकबाल का टिकट?
हम लोग, हम जिताते आए हैं उन्हें, नहीं जिताते आए तो, लेकिन उन्होंने किया क्या हमारे लिए, आप ये बता दीजिए। एक काम, एक काम गिनवा दीजिए जो कि अप्रोप्रिएट है, पूरी तरीके से किया गया है। और मुझे तो लगता है कि सोच भी नहीं है काम वाम करने का।
वो कहते हैं कि हमने ऑक्सीजन प्लांट लगाया है जिला अस्पताल में। ऑक्सीजन प्लांट को कहते हैं अस्पताल में लगाया है।
ओफो, oxygen plant at the time of corona है ना? हाँ, कितना बड़ा क्या चीज थी वो, कितना उन्होंने काम किया था उस पर, कितना काम किया बताइए। एक दो बंदे को बुलाकर ऑक्सीजन दे दी, वो ऑक्सीजन प्लांट कहला, कहलाता है। अभी भी वो, अभी भी लगा हुआ है, बाईपास दिया उन्होंने, उन्होंने दिया है, उन्होंने दिया है।
वो कहते हैं कि सम्भल को हमने बाईपास दिया है, उन्हीं का कहना है।
नहीं तो उन वो तो आप भी तो समझिए ना, जनता भी तो समझे ना इस चीज को। वो बाईपास तो दे रहे हैं, सम्भल को देखना क्या बनाया हुआ है, वो सम्भल के लिए है ना। अच्छा, पर्टिकुलरली सम्भल के लिए, पार्टी को एक बात छोड़ दीजिए।
मैडम ये लोग ब्लेम लगाते हैं विधायक पर और लगातार वो तीस साल से विधायक हैं, सातवीं बार इस बार जीते हैं।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल,
आखिर क्या कारण है, क्यों जिताती है सम्भल की जनता उनको?
यही तो मैं जानना चाहती हूँ। पहले अब हम रोने लगते हैं पाँच साल, फिर रोते हैं कि जी अब वो फिर जीत गए, हमने जिता दिया, अब उन्होंने फिर काम नहीं किया, अगले साल नहीं ठीक से अच्छा देखते हैं। फिर हमारे पास, हमारे पास कैंडिडेट्स नहीं होते। असल बात ईमानदारी की ये है, कोई भी आगे बढ़कर अभी तक दीपा सराय से आया ही नहीं था, ईमानदारी की बात तो ये है। और फिर क्या होता है, जब आप एक ही पार्टी के एक दो लोग हैं, एक तरफ एक दूसरी तरफ, कभी ये जीते कभी वो जीते, यही कहानी चलती रहती है ना। हमारी जनता बटी हुई है, कभी इसको कभी इसको, या इधर वाले इधर को दे दें तो वो जीत जाते हैं, इधर वाले थोड़े इधर आ जाते हैं वो जीत जाते हैं, यही चल रहा है ना। तो जीत और हार का खेल है, काम का खेल नहीं है।
मैडम, निकाय चुनाव में ये दोनों ही निर्णायक भूमिका में रहते हैं, जिस जिसको ये लड़ाते हैं वो जीतता है।
मेरा मकसद निकाय चुनाव में तो कुछ कोई निकाय चुनाव में कोई कोई निर्णायक भूमिका में नहीं रहता है। हाँ, ये निर्णायक जरूर हो जाता है कि ये ना उसको लड़ाने देते हैं ना उसको लड़ाने देते हैं, फाइनली वो जो बीच वाला होता है निकल चलता है। अब वो चाहे अंगूठा छाप है, वो ऐसे ही ऐसे कैंडिडेट्स आते हैं जिन्हें ऑफिस का पता ही नहीं, एड्रेस भी नहीं पता कि मुझे ऑफिस में जाना, और अगर इत्तेफाक से उन्हें गाड़ी में बिठा के छोड़ भी दिया जाए तो उस ऑफिस के अंदर क्या करना है उन्हें नहीं पता।
मैडम एक सवाल और करूँगा कि जनता से क्या अपील करेंगे आपको, जनता क्यों वोट दें?
जनता से मैं बार बार एक बात कहती हूँ कि आपने सब तरीके के लोगों को वोट देकर देखा है। निकाय चुनावों की बात कर रही हूँ, बदल बदल कर आते हैं, ऐसा नहीं है एक जैसा कोई नहीं आता है। आप आ, मतलब ना तो विधायक जी की तरफ से, ना उधर से, ना पर्टिकुलरली किसी पर्टिकुलर पार्टी की तरफ से, बदल बदल कर आते हैं। लेकिन ईमानदारी की बात यह है कि क्योंकि वो समर्थित होते हैं, डमीज होते हैं, असल कैंडिडेट नहीं होते, तो काम नहीं करते, काम वहीं अटका रहता है जैसे कि 40-45 सालों से अटका हुआ है। मैं किसी की डमी नहीं हूँ, मैं इंडिपेंडेंट हूँ। कांग्रेस ने मुझ पर भरोसा जताया, मैं अपने लोगों, मैंने कांग्रेस को भी यही बोला है, मैंने अपनी पार्टी को भी यही कहा कि मैं अपने लोगों के लिए आ रही हूँ, ठीक है। पार्टी ठीक है, पार्टी अच्छी है, हमेशा से अच्छी रही है, कोई बुराई नहीं है, काम करेंगे। अगर काम पार्टी असल में जो निकाय चुनावों का काम होता है, जो एक चेयरमैन का काम होता है, पार्टी से तो वैसे रिलेटेड कहाँ होता है बताइए आप, कितना होता है पार्टी से रिलेटेड? जो स्टेट गवर्नमेंट है वो तो देगी निधि, और काम करना है उस चेयरमैन को जो वहाँ बैठेंगे, चेयरपर्सन को, तो इसमें पार्टी कहाँ से आती है बीच में? पहली बात तो यही है। और जो पार्टी आप पर भरोसा दिखा रही है वो ये जानती है, वो जानते हैं कि एजुकेटेड पर्सन है, काम कर सकता है और काम का जज्बा लेकर आए, तो वो काम करने वाली पार्टी रही है हमेशा से, तो उन्होंने मुझे अडॉप्ट कर लिया। ये मेरे लिए बहुत खुशकिस्मती की बात है।
मैडम इस चुनाव में किसको अपनी चुनौती मानती हैं आप? सबसे बड़ी चुनौती क्या है चुनाव में?
फिर मैं कहूँगी मुझे कोई चुना चुनौती नहीं है, क्योंकि मेरा किसी से मुकाबला ही नहीं है। मैं तो सिर्फ और सिर्फ सम्भल की भलाई के लिए आई हूँ, मेरा किसी से कोई मुकाबला नहीं है। आप देखें, पूरी जनता देखे कि क्या किया है। आप मुझे, मैं चैलेंज करती हूँ कि ये काम किया है, ईमानदारी से बताएं, हक के साथ बताएं। तो जब सबको वोट दे सकते हैं, उन लोगों को वोट दे सकते हैं जिनको यही नहीं पता कि ऑफिस होता क्या है, जिन्हें ये नहीं पता कि चेयरमैनशिप है क्या, उनको वोट दे सकते हैं। तो एक बार मुझ पर भरोसा करके देखें। मैं जनता से अपील करती हूँ, सारे सम्भल वालों से अपील करती हूँ, और सम्भल वाले सराय तरीन, दीपा सराय, मियाँ सराय, ये सब नहीं, टोटल सम्भल, पूरा सम्भल। क्योंकि जब मैं काम करने बैठूंगी इंशाल्लाह, अगर अल्लाह ताला ने मुझे ये मौका दिया, जनता मेरे साथ आ गई, तो मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह पूरे सम्भल के लिए काम करूंगी। और ख़ास तौर से सराय तरीन के लिए तो मेरे बहुत अच्छा एक प्रोजेक्ट है जिसको मैं शुरू करूंगी इंशाल्लाह।
ये थी कांग्रेस प्रत्याशी शाहजहां एडवोकेट, जो कि बता रही थी कि मैं मोहल्लों के हिसाब से नहीं या फिर नगरी के हिसाब से नहीं, सम्भल के हिसाब से काम करूंगी। तो अगले इंटरव्यू में हम दिखाते हैं किसी और प्रत्याशी से बात करके क्या है उनके मुद्दे और किसको चुनौती वो मानते हैं। तब तक देखते रहिए मेरे साथ हुकूमत एक्सप्रेस।